दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही खास है because कुछ वक्त पहले मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था। इस आर्टिकल में ये लिखा था कि क्यों इंश्योरेंस, गाड़ी की इंश्योरेंस ट्रांसफ़र करना ज़रूरी है। जब आप सेल करते हैं ना गाड़ी, क्यों उतना ज़रूरी है। अब उस आर्टिकल में ये लिखा था कि कैसे एक व्यक्ति इसमें फंस गया। वो व्यक्ति ने अपनी गाड़ी को सेल कर दी, राइट, ओनरशिप ट्रांसफ़र हो गई आरसी में, बट insurance ट्रांसफ़र नहीं हुई। उसको ये लगा यार अभी वो इंश्योरेंस वो देख लेगा जो भी नया owner है गाड़ी का। तो उसकी जो रनिंग पॉलिसी थी ना, उसने वो ट्रांसफ़र नहीं की। अब उसी वक्त में कुछ महीने बाद एक्सीडेंट हो गया गाड़ी का, और वो जो बंदा है जिसको गाड़ी बेची थी वो थोड़ा चालाक निकला। उसने motor you know accident claim tribunal में इस चीज़ को दर्ज की, राइट, और जो थर्ड पार्टी डैमेज हुआ था ना, उसकी लाइबिलिटी आपको मालूम है किस पे आई? उसकी लाइबिलिटी I you know उस व्यक्ति पे जिसने गाड़ी बेची थी। अब उसका को एक्चुअली कोई वास्ता नहीं था because उसने गाड़ी सेल कर दिया था, बट क्योंकि उसने insurance ट्रांसफ़र नहीं किया, राइट, तो उसकी लाइबिलिटी आई उसके ऊपर। तो आप समझ पा रहे हैं कि यहाँ पे कितना बड़ा रिस्क इन्वॉल्व है insurance ट्रांसफ़र नहीं कराने से, because उसी वक्त में, उसी साल में इंश्योरेंस के पीरियड में, रनिंग कॉन्ट्रैक्ट में अगर कोई ऐसा कुछ क्लेम आ गया, राइट, तो फिर प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ सकता है। तो इस वजह से आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्यों गाड़ी का insurance ट्रांसफ़र करना ज़रूरी है, नंबर वन। नंबर टू, क्या प्रोसीजर है। नंबर थ्री, एनसीबी की मान्यता क्या है। नंबर फोर, you know कैसे आप एक्चुअली डिस्काउंट कमा सकते हैं through NCB. And number five, क्या रिपरकशंस फेस करने पड़ सकते हैं आपको अगर आपने insurance ट्रांसफ़र नहीं किया एक पर्टिकुलर समय में। सो, जुड़े रहिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। मेरा नाम है धीरज। शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो, यहाँ पे मैं दो कारण देना चाहूँगा क्यों आपको आपके गाड़ी के इंश्योरेंस को ट्रांसफ़र करना चाहिए। पहला जो मैंने अभी आपको बताया कि फ्यूचर लाइबिलिटी से आप अपने आप को प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं, राइट। दूसरा कारण ये है कि जो एनसीबी रहता है ना, नो क्लेम बोनस, वो जो भी जमा हुआ है आपके नाम पे उस पॉलिसी में उस वक्त तक, वो भी आप ट्रांसफ़र करके ले सकते हैं। उदाहरण के तौर पर आ, मिस्टर ए ने पाँच साल एक गाड़ी ओन करके रखी, उसका पाँच साल का इंश्योरेंस का प्रीमियम भरा, गाड़ी का इंश्योरेंस का प्रीमियम, और कभी भी क्लेम लिया नहीं। तो जो भी अभी बोनस वहाँ पर जमा है ना, let's say fifty percent तक का बोनस एक्यूमुलेटेड है। अब अगर आपने पॉलिसी को ट्रांसफ़र किया तो आपके नाम से पॉलिसी कैंसिल हो जाएगी, फिर वो जो नए owner है उनके नाम पर वो हो जाएगा। जैसे ही वो कैंसिल होता है तो वो you know आप सबमिट कर सकते हैं आपके एग्जिस्टिंग इंश्योरर को, यस, और फिर आप क्लेम कर सकते हैं एनसीबी सर्टिफिकेट, और इसी एनसीबी सर्टिफिकेट के मदद से आप पा सकते हैं डिस्काउंट किसमें, जब आप नई गाड़ी लेते हैं, राइट, और जब भी आप इंश्योरेंस का प्रीमियम उस गाड़ी के लिए भरेंगे तो इस एनसीबी सर्टिफिकेट के द्वारा आप क्लेम कर सकते हैं रिबेट, डिस्काउंट, जो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ कि वो कैलकुलेशन कैसे वर्कआउट होता है। But just to like understand, दो मेन कारण यहाँ पर हमें समझ में आते हैं जिसको हमको कंसिडर करना चाहिए एंड हमारे गाड़ी के इंश्योरेंस को uh, नए owner के नाम पर ट्रांसफ़र करना चाहिए। सो, चलो यार, आपको ये तो पता चल गया कि क्यों ट्रांसफ़र करना चाहिए। अब मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ, बट प्रोसेस बताने से पहले हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप ओनरशिप में चेंजेस कराते हैं, आरसी में चेंजेस कराते हैं, साथ ही साथ इंश्योरेंस में भी ओनरशिप चेंज कराइएगा। सो ट्रांसफ़र कराने के लिए कुछ आपको डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी जो आपको तैयार करके सबमिट करना रहता है। साथ ही साथ एक फिफ्टी रुपीज़ की फ़ी भी आती है जो आपको पे करना रहता है। तो मैं यहाँ पे अभी क्विकली आपको लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स दे, दे देता हूँ जो अभी आप स्क्रीन में भी देखेंगे। अ, पहला है new copy of the registration certificate which is also known as form twenty nine, right. फिर ओल्ड पॉलिसी की डॉक्यूमेंट, फिर तीसरा है NOC from the previous policy holder, चौथा है न्यू एप्लीकेशन फॉर्म, राइट, पांचवा है inspection report which is to be carried out by the insurance company, and the last one is no claim bonus difference amount. तो ये सारे चीज़ों को आप you know आपको सबमिट करना पड़ेगा, आपको तैयार करना पड़ेगा in order to follow the process. And इसी के साथ ही साथ fifty rupees as I said would be a nominal fee that you need to pay. So चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स नो क्लेम बोनस। ये हमारा थर्ड पॉइंट है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि नो क्लेम बोनस की मदद से आप कमा सकते हैं डिस्काउंट। कैसे? अब जैसे कि मैंने आपको उदाहरण दिया था कि मिस्टर ए ने, राइट, एक गाड़ी जो पाँच साल तक ओन की और उसका प्रीमियम इंश्योरेंस का भरा और एक भी साल में उन्होंने क्लेम नहीं लिया। अब उन्होंने पाँचवें साल में सोचा कि चलो यार एक गाड़ी निकाल देता हूँ मैं, राइट। तो आरसी में ओनरशिप चेंज कर दी और इंश्योरेंस में भी ओनरशिप चेंज कर दी, करेक्ट। अब उनके गाड़ी पे वो इंश्योरेंस जो था वो कैंसिल हो गया। अब वो दूसरे गाड़ी पे, मतलब जो नए owner है उनके नाम पर ट्रांसफ़र हो गया। गाड़ी तो वही है बट अभी owner और कोई हो गया, तो उनके नाम पर वो जो ओनरशिप थी वो कैंसिल हो गई। बट बट जो पाँच साल तक उन्होंने बोनस कमाया उसका क्या, राइट? डिस्काउंट के तौर पर जो पाँचवें साल का जो उनका बोनस था उसका क्या, मान के चलते हो फिफ्टी परसेंट तक है, तो उसको कैसे क्लेम किया जाए? मैं अभी वही बता रहा हूँ। वो क्लेम करने का तरीका है to avail the NCB certificate. वो कैसे मिलता है आपको कि जब भी आप इंश्योरेंस की ओनरशिप ट्रांसफ़र करते हैं ना नए owner के नाम पे, तो आपके नाम से जो कैंसिल हो गया वो आपको प्रूफ सबमिट करना है इंश्योरेंस कंपनी को, जहाँ पे आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी थी अब तक, तो वो लोग आपको फिर देंगे एनसीबी सर्टिफिकेट, ये कहते हुए कि आप इतने ये बोनस के लिए एलिजिबल हो। और यही चीज़ आप फिर प्रोड्यूस करेंगे अपने नई गाड़ी के you know insurance का प्रीमियम भरने के वक्त। सो, उस टाइम पे ये फिफ्टी परसेंट का बोनस आप क्लेम करके आ, अपने प्रीमियम पे नई गाड़ी के प्रीमियम पे पा सकते हैं डिस्काउंट। सो एनसीबी के रेट्स कैसे डिफाइन होते हैं? ये डिपेंड करता है ईयर टू ईयर राइट जो अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन में फ़र्स्ट ईयर में it is like twenty percent second claim free year में ट्वेंटी फाइव थर्ड में थर्टी फाइव फोर्थ में फोर्टी फाइव एंड फिफ्थ में जाता है वो फिफ्टी परसेंट तक। This is an approximate value अब हमारा जो एग्जाम्पल था मिस्टर ए का राइट मिस्टर ए ने मान के चलते चार साल तक गाड़ी चलाया राइट चार साल तक उन्होंने प्रीमियम भरा इंश्योरेंस का, गाड़ी के इंश्योरेंस का। और चौथे साल में अब वो डिसाइड कर रहे हैं कि गाड़ी सेल कर देंगे करेक्ट तो गाड़ी उन्होंने सेल कर दी ओनरशिप आरसी में चेंज हो गया ओनरशिप इंश्योरेंस में भी चेंज हो गया बट याद रखिएगा बोनस कभी ट्रांसफ़र नहीं होता है। बोनस उस प्रीवियस owner का अधिकार है, वो कभी ट्रांसफ़र नहीं होता है राइट तो अब बोनस को वो कैसे क्लेम करेंगे? जैसे कि मैंने आपको बताया एनसीबी सर्टिफिकेट अवेल करके तो उन, उसके लिए उनको you know NCB certificate के लिए सारे जो भी फॉर्मेलिटीज़ वो सबमिट करनी पड़ेगी और उसके बाद उनको मिलेगा एनसीबी सर्टिफिकेट। अब इस एनसीबी सर्टिफिकेट के मदद से देखिए उसको कैसे रिडीम करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। जब वो नई गाड़ी लेंगे ना और उस टाइम पे उस नई गाड़ी पे जब उनको इंश्योरेंस का प्रीमियम भरने को आता है, उस टाइम पे इस एनसीबी सर्टिफिकेट की मदद से वो अनलॉक कर सकते हैं बेनिफिट्स। अभी एक एजम्पशन रखते हैं कि जो नई गाड़ी वो ले रहे उसका इंश्योरेंस का प्रीमियम आ रहा है उनको भरने के लिए पच्चीस हज़ार रुपये और जो डैमेज कंपोनेंट है ना पच्चीस हज़ार के प्रीमियम में वो है बीस हज़ार रुपये, करेक्ट। तो अब बीस हज़ार का पैंतालीस percent which is nine thousand rupees, ये उनका डिस्काउंट वैल्यू हुआ। तो मतलब जहाँ पे उनको पच्चीस हज़ार रुपये भरने के लिए आ रहा था, अब पच्चीस हज़ार की जगह उनको आएगा सोलह हज़ार रुपये भरने के लिए। सो, आपको कुछ आइडिया आ गया होगा कि कैसे आप जो आपका अधिकार का you know जो बेनिफिट था, जो बोनस था, वो आपने अपने नई गाड़ी के इंश्योरेंस के प्रीमियम में अनलॉक किया, रिडीम किया और उसके थ्रू आपने कमाया डिस्काउंट। सो क्विकली यहाँ पे बताना चाहूँगा, एनसीबी सर्टिफिकेट के लिए आपको किन सारे डॉक्यूमेंट्स को प्रोड्यूस करना रहता है। तो यहाँ पर मैं बता रहा हूँ one by one. Request letter for policy cancellation, number two original policy copy and certificate of insurance which is also known as form fifty one. Number three is form twenty nine which is like the notice of transfer of ownership of a motor vehicle. Number four is form number thirty which is like the application for intimation and transfer of ownership of a motor vehicle. Uh, fifth is a photocopy of registration certificate book with name of the new owner, right? And sixth is the proof of delivery of car to the new owner. ये सारे प्रूफ को आप जब सबमिट करते हैं तब भी जाके आप you know N C B certificate को एक्सेस कर सकते। तभी जाके आपकी जो इंश्योरेंस कंपनी थी वो आपको N C B certificate issue करेगी। सो, यहाँ पे वीडियो को कंक्लूड करना चाहूँगा बाय सेइंग this that कि देखिए इंश्योरेंस, गाड़ी की इंश्योरेंस जो है दो चीज़ों को कवर करती है। एक ओन डैमेज है कि हमारे वजह से अगर गाड़ी का कुछ नुकसान हुआ तो जो भी उसका खर्चा है वो इंश्योरेंस कंपनी पे करेगा। और दूसरा कवरेज है थर्ड पार्टी लाइबिलिटी का कवरेज, जहाँ पर हमारे वजह से अगर किसी तीसरे व्यक्ति का कुछ नुकसान हो गया हमारे गाड़ी की वजह से, तो फिर उसका भी जो नुकसान हुआ है वो इंश्योरेंस कंपनी कवर करेगा। तो ये दो चीज़ों को कवर करने के लिए आपको इंश्योरेंस ट्रांसफ़र करके लेना चाहिए। Just like how you get the ownership transfer, similarly insurance में भी ओनरशिप ट्रांसफ़र होना ही चाहिए, because ये फिर बाद में दोनों पार्टीज़ के लिए एक बहुत बड़ी हेडेक बन जाएगी, बायर के लिए भी सेलर के लिए भी। और अगर हम देखें as per section 157 of the motor vehicle act 1988, insurance जो है ना गाड़ी सेल होने के बाद ठीक चौदह दिन के अंदर ट्रांसफ़र होना चाहिए। यस, because क्यों चौदह दिन है यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। By default automatically third party liability का जो कवरेज है, राइट, वो ऑटोमेटिकली नए owner के नाम पर, मतलब वो एक्टिव रहता है चौदह दिन तक। जब गाड़ी सेल हो जाती है, ट्रांसफ़र हो जाती है आरसी में, उसके बाद भी चौदह दिन तक वो एक्टिव रहेगी, सिर्फ third party liability cover. Own damage cover सिर्फ गाड़ी की इंश्योरेंस ट्रांसफ़र होने के बाद ही एक्टिव होगी, otherwise third party liability coverage fourteen days तक वैलिड रहेगी, फिफ्टींथ डे से ही वो सीज हो जाएगा। मतलब आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि गाड़ी सेल होने के बाद ठीक चौदह दिन के अंदर इंश्योरेंस you know transfer हो जाए नए owner के नाम से। सो, ये सारे कुछ फैक्ट्स थे जो आपको शायद ज़रूर हेल्प करेगा आगे अगर आप गाड़ी सेल करने का सोचे, या अगर आप सेल करने ही वाले हैं, अभी दिवाली का वक्त है तो बहुत लोग प्लान करते हैं एक यूज्ड गाड़ गाड़ी ख़रीदने की या अपने पुरानी गाड़ी को निकाल कर नई गाड़ी ख़रीदने की। तो I think ये वीडियो सभी के लिए एक बहुत ही आई ओपनिंग रहने वाला है। सो फिर ज़रूर कंसिडर कीजिएगा शेयर करने के लिए, और अगर हमारा काम पसंद आता है तो लाइक भी ज़रूर कर लीजिएगा। कमेंट में मुझे बताइए अगर आपका कोई सवाल है तो, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं है किया है चैनल को तो फिर कंसिडर कर लीजिएगा। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, आज के लिए इतना ही। This is Dheeraj from Dhiraj Hegde channel signing out. Thank you so much.